Welcome to BAIND EDUTECH. आज की क्लास में हम लोग Flamingo बुक के सेकेंड नंबर का पोयम स्टार्ट करने जा रहे हैं। Flamingo बुक में पोयम नंबर टू है। पोयम का नाम है an elementary school classroom in a slum. An elementary school classroom in a slum ये पोयम का नाम है। Written by Stephen Spender. Stephen Spender इसके कवि हैं। स्टीफन स्पेंडर एक English पोएट हैं, वो इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं, वो English पोएट हैं। सबसे पहले इस पोयम के टाइटल में कुछ वर्ड्स यूज़ किए गए हैं, उन वर्ड्स का मीनिंग समझेंगे इस पोयम के पर्सपेक्ट में क्या वर्ड मीनिंग्स उनका निकलना चाहिए। जैसे पहला वर्ड है एलिमेंट्री। पोयम के टाइटल में फर्स्ट वर्ड है एलिमेंट्री। एलिमेंट्री वर्ड का मतलब है यहाँ प्राइमरी। प्राइमरी जिसका, जिसको हिंदी में हम लोग प्राथमिक विद्यालय बोलते हैं। प्राइमरी स्कूल, प्राथमिक विद्यालय, जहाँ क्लास वन से क्लास फाइव तक के बच्चे पढ़ते हैं, ऐसे स्कूल को हम लोग अपने यहाँ प्राइमरी स्कूल बोलते हैं। और यहाँ एलिमेंट्री वर्ड जो है वो प्राइमरी के जगह यूज़ किया गया है। एलिमेंट्री का मतलब है प्राइमरी, प्राइमरी स्कूल जहाँ बच्चे पढ़ते हैं। उसके बाद एक वर्ड यूज़ किया गया स्लम। पोएम के टाइटल में लास्ट वर्ड है स्लम। स्लम वर्ड जो है वो सिंगुलर और प्लूरल दोनों यूज किया जाता है। अगर सिंगुलर में इसको हम लोग लें स्लम वर्ड को, तो स्लम बोलते हैं उस घर को, उस हाउस को जो बहुत पुअर कंडीशन में हो, ऐसे घर को हम लोग स्लम बोलते हैं, जिसको हिंदी में हम लोग झुग्गी झोपड़ी बोलते हैं, उनको, उसको English में स्लम लिखा गया है। झुग्गी झोपड़ी वाला बस्ती, एक ऐसा बस्ती जहां सारे पुअर लोग रहते हैं, वहां पर सिर्फ झुग्गी झोपड़ी है, कोई प्रॉपर हाउसेज नहीं है। ऐसे पूरे एरिया को, ऐसे पूरे लोकेलिटी को स्लम बोला गया है। स्लम यहाँ पर जो है वो एक पूरे एरिया को बोला गया है जहाँ पे पुअर लोग रहते हैं। तो इस पोयम का नाम रखा गया an elementary school classroom in a slum. Elementary का मतलब बता दिए, स्लम का मतलब बता दिए। तो एक स्लम एरिया है, उस स्लम एरिया में एक प्राइमरी स्कूल है और उस प्राइमरी स्कूल के एक क्लासरूम के बारे में ये पूरी पोयम लिखी गई है। एक स्लम एरिया है, उस स्लम एरिया में एक प्राइमरी स्कूल है और उस प्राइमरी स्कूल में एक क्लासरूम है, उस क्लासरूम के ऊपर ये पूरा पोयम लिखा गया है, इसलिए नाम दिया गया an elementary school classroom in a slum. Writer हैं जो इसके पोएट हैं स्टीफन स्पेंडर, उनका बर्थ ईयर और डेथ ईयर वहां आपको दिख रहा है। Birth year 1909 and death year 1995। ये इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं, ये English पोएट है। सबसे पहले स्टीफन स्पेंडर के बारे में, पोएट के बारे में कुछ कुछ हम लोग जानेंगे, उनके लाइफ से जुड़ा हुआ कुछ इंफॉर्मेशंस जो इम्पॉर्टेंट हैं question answer point of view से भी, क्वेश्चन आंसर्स में भी इनके बारे में इन पॉइंट्स से कोई क्वेश्चन अराइज किया जा सकता है about the poet. Stephen Spender, सबसे पहले बर्थ ईयर और डेथ ईयर याद रखेंगे, 1909 and 1995। Was an English poet, वो English पोएट थे, and an essayist. Essayist word का मतलब है लेख लिखने वाला। लेख को हम लोग एस्से बोलते हैं, कहीं उसको पैराग्राफ बोला जाता है। तो एस्से लिखने का भी काम करते थे स्टीफन स्पेंडर और पोएम लिखने का भी काम करते थे। तो he was an English poet and an essayist. He left University College Oxford. ये ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के एक कॉलेज में पढ़ते थे। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का कॉलेज जो 1249 में बनाया गया था by William of Durham, England. Durham एक प्लेस का नाम है, इंग्लैंड में वो एक जगह है। वहाँ के विलियम थे, मतलब वहाँ के प्रिंस थे उस जगह के, डरहम के विलियम थे, प्रिंस थे। उन्होंने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी बनवाया था 1249 में। इतना पुराना ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी है। वहाँ ये पढ़ाई कर रहे थे स्टीफन स्पेंडर, अपना बैचलर डिग्री का पढ़ाई कर रहे थे ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में, और वो बिना डिग्री पूरा किए हुए यूनिवर्सिटी को छोड़ देते हैं। ही लेफ्ट, वो छोड़ देते हैं University College of Oxford without taking a degree. बिना डिग्री लिए हुए वो अपना कॉलेज छोड़ देते हैं और चले जाते हैं जर्मनी।
बर्लिन नाम का जगह जो जर्मनी में है, वहाँ चले जाते हैं 1930 में। अपना जगह छोड़ करके, अपना देश छोड़ करके, इंग्लैंड छोड़ के और अपना यूनिवर्सिटी छोड़ के 1930 में स्टीफन स्पेंडर जर्मनी जाके बस जाते हैं, जर्मनी के बर्लिन शहर में जाते हैं, Berlin in Germany in 1930। Stephen Spender took a keen interest in politics and declared himself to be a socialist and pacifist. Stephen Spender काफी डीप इंटरेस्ट रखते थे, कीन इंटरेस्ट वर्ड यूज किया गया है जिसका मतलब है deeply interested. Stephen Spender poet तो थे ही, साथ में एसेइस्ट भी थे, एस्से लिखने का भी काम करते थे, और इसके अलावा स्टीफन स्पेंडर को काफ़ी डीप इंटरेस्ट था पॉलिटिक्स में, और पॉलिटिक्स के अलावा उन्होंने अपने आप को एक सोशलिस्ट और पैसिफिस्ट के रूप में डिक्लेयर कर रखा था। मतलब वो पॉलिटिक्स में इंटरेस्टेड थे और सोशलिस्ट का मतलब सामाजिक कार्यकर्ता, समाजवादी व्यक्ति जो समाज के लिए कोई काम करता हो, सोशलिस्ट, और पैसिफिस्ट वर्ड का मतलब है शांतिवादी, those who follow the path of non violence, वो लोग जो नॉन वायलेंस का रास्ता चुनते हैं उन लोगों को पैसिफिस्ट बोला जाता है। They are followers of Gandhi ji, pacifist जो नॉन वायलेंस चुनते हैं। तो स्टीफन स्पेंडर पोएट थे, एसेइस्ट थे, पॉलिटिक्स में उनको काफ़ी इंटरेस्ट था, सोशलिस्ट अपने आप को उन्होंने डिक्लेयर किया था और शांतिवादी पैसिफिस्ट के रूप में उन्होंने अपने आप को डिक्लेयर किया था। वो बिलीव करते थे नॉन वायलेंस के रास्ते में। उसके बाद स्टीफन स्पेंडर के द्वारा लिखा गया कुछ बुक्स का नाम दिया गया है यहाँ। Stephen Spender, books by Stephen Spender, कुछ बुक्स हैं जिनके नाम याद रखना है, स्टीफन स्पेंडर के इंपॉर्टेंट राइटिंग्स में से आते हैं। पहला नाम है poem of dedication, first book है जो इनका, पोएम्स ऑफ डेडिकेशन, ये स्टीफन स्पेंडर ने लिखा था। नेक्स्ट बुक है the edge of being, the edge of being. Next book the creative element. ये सारे बुक्स के नाम हैं जो स्टीफन स्पेंडर के द्वारा लिखे गए हैं। और भी बुक्स हैं, the struggle of the modern, और उसके बाद उनका एक ऑटोबायोग्राफी है, मतलब स्टीफन स्पेंडर ने आत्मकथा लिखी, खुद उन्होंने लिखा अपने बारे में, और उस ऑटोबायोग्राफी का नाम है वर्ल्ड विद इन वर्ल्ड। ये बहुत इंपॉर्टेंट बुक है क्योंकि ये स्टीफन स्पेंडर का ऑटोबायोग्राफी है। और उसके द्वारा लिखे गए कुछ और बुक्स के नाम जो पूछे जा सकते हैं क्वेश्चन आंसर्स में कि इनमें से कौन सा बुक स्टीफन स्पेंडर ने लिखा था, या कुछ बुक्स के नाम पूछे जा सकते हैं जो स्टीफन स्पेंडर ने लिखा था। तो कुछ बुक्स के नाम हैं जो आपको याद करने होंगे। पोएम्स ऑफ डेडिकेशन है, द एज ऑफ बीइंग है, द क्रिएटिव एलिमेंट है, द स्ट्रगल ऑफ द मॉडर्न, ये सारे बुक्स हैं। और उसके बाद इनसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये याद रखना कि स्टीफन स्पेंडर ने ऑटोबायोग्राफी अपना लिखा था, ऑटोबायोग्राफी लिखा था स्टीफन स्पेंडर ने, और उस ऑटोबायोग्राफी का नाम दिया है वर्ल्ड विद इन वर्ल्ड। वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो वहाँ से क्वेश्चन राइज करेगा कि उनके ऑटोबायोग्राफी का क्या नाम था, world within world. An elementary school classroom in a slum, he has concentrated on the themes of social injustice and class inequalities. अब उनके कुछ बुक्स के नाम बताए गए, बुक्स के बाद उनके ऑटोबायोग्राफी का नाम बताया गया, और उसके बाद इस पोयम में आए कि इस पोयम में an elementary school classroom in a slum, इस पोयम में स्टीफन स्पेंडर किन चीज़ों पर, किन मुद्दों पर, कौन से थीम्स हैं जिस पर ये इस पोयम को डिस्कस करते हैं, जिसके बारे में ये पोयम लिखा है। तो दो थीम्स यहाँ पर बताए जाते हैं। पहला है सोशल इनजस्टिस, सामाजिक अन्याय, और दूसरा थीम है सोशल इनइक्वालिटीज, जो वहां लिखा हुआ है class inequalities, that means social inequalities. Social inequalities का मतलब हुआ कि हमारे समाज में जो असमानता है, हमारा सोसाइटी जो है वो डिफरेंट क्लास में डिवाइडेड है, डिफरेंट क्लासेस में डिवाइडेड है। जैसे हम लोग बोलते हैं मिडिल क्लास पीपल हैं, उससे नीचे हैं तो लोअर मिडिल क्लास हैं, उससे नीचे हैं तो लोअर क्लास में हैं, मिडिल क्लास से अगर ऊपर हैं तो अपर क्लास पीपल हैं। तो हमारा पूरा सोसाइटी जो है वो क्लासेस में बटा हुआ है, इनइक्वालिटीज़ हैं, असमानता है, और इन्हीं दोनों मुद्दों पर ये पोयम लिखा गया है, social injustice and social inequalities. ये दो वर्ड्स याद रखने हैं। इन दोनों वर्ड्स को थीम बना करके, इन दोनों वर्ड्स को अपना मुद्दा बना करके स्टीफन स्पेंडर ये पोयम लिखे हैं, an elementary school classroom in a slum. ये था हमारे पोएट के बारे में और इस पोयम के थीम के बारे में। पोएट के बारे में question answer point of view से कुछ कुछ चीज़ें जो आपको याद रखनी है, जैसे ये English पोएट हैं, ये याद रखना है। इनका बर्थ ईयर 1909, डेथ ईयर 1995। उसके बाद पोएम के अलावा ये और क्या लिखते हैं, एस्से लिखते हैं, एसेइस्ट लिखा हुआ है तो एस्से लिखते हैं। फिर क्वेश्चन पूछा जाएगा कि ये अपना बैचलर डिग्री कहाँ से कर रहे थे, वहाँ से कब वो निकल गए, डिग्री पूरा किया या नहीं। तो ये अपना बैचलर डिग्री कर रहे थे ऑक्सफोर्ड में यूनिवर्सिटी कॉलेज से। ऑक्सफोर्ड में यूनिवर्सिटी कॉलेज से बैचलर डिग्री इन्होंने पूरी नहीं की और इनकम्प्लीट में ही वो वहाँ से निकल गए थे। 1930 ईयर था और वो वहाँ से निकल करके बस गए थे बर्लिन, जर्मनी में जा करके। ये पूछा जा सकता है आपसे कि जर्मनी में कब जा करके वो बसे थे। उसके बाद उनके कुछ इंटरेस्ट्स के बारे में बताया गया है कि उनको किन किन चीज़ों में इंटरेस्ट था पोएम और एस्से के अलावा। तो सबसे डीप इंटरेस्ट उनको पॉलिटिक्स में था और अपने आप को वो सोशलिस्ट और पैसिफिस्ट डिक्लेयर करते हैं। सामाजिक व्यक्ति और शांतिवादी व्यक्ति वो अपने आप को डिक्लेयर करते हैं। फिर इस पोएम में दो थीम्स पर ये पोएम लिखा गया है, ये याद रखना है, ये दोनों वर्ड्स याद रखने हैं, social injustice and class inequalities. ये दोनों वर्ड्स जो हैं, ये दोनों वर्ड्स थीम है इस पोएम में। अब इस पोएम का इंट्रोडक्शन देखते हैं हम लोग। Introduction of the poem. The poem written by Stephen Spender describes the social inequality and injustice which are prevailing in society. जो ऊपर अभी हम लोगों ने पढ़ा था कि ये पोएम जो है स्टीफन स्पेंडर ने लिखा है, दो मुद्दों को इस पोएम में उन्होंने उठाया है। पहला सोशल इनजस्टिस और दूसरा सोशल इनइक्वालिटीज या क्लास इनइक्वालिटीज। इन दोनों मुद्दों को उठाया है जो सोसाइटी में पाए जाते हैं। अभी भी हमारे सोसाइटी में ये दोनों टॉपिक्स, ये दोनों मुद्दे पाए जाते हैं। In the poem he describes the condition of the students of an elementary school which is situated in a slum area. इस पोएम में पोएट स्टीफन स्पेंडर डिस्क्राइब करते हैं कि एक ELEMENTARY SCHOOL के क्लासरूम में बैठे हुए बच्चे जो हैं उन बच्चों का कंडीशन कैसा है।
एक स्लम एरिया है, स्लम एरिया है, शहरों की ग, में गरीबों की बस्ती, झुग्गी झोपड़ी वाला क्षेत्र। ये स्लम एरिया में एक ELEMENTARY SCHOOL है, मतलब प्राइमरी स्कूल है। उस स्कूल के का एक क्लासरूम है। उस क्लासरूम में जो बच्चे बैठे हुए हैं, जो पुअर चिल्ड्रन हैं, जिनको स्लम चिल्ड्रन भी बोला जाएगा, स्लम चिल्ड्रन, पुअर चिल्ड्रन जो एक क्लासरूम में बैठे हैं, उन बच्चों के कंडीशन को डिस्क्राइब किया गया है इस पूरे पोयम में कि उनका कैसा कंडीशन है। The poet wants to draw the attention of everyone towards these kids. Poet चाहते हैं कि सोसाइटी में जो अपर क्लास के लोग हैं, जो कैपेबल लोग हैं, रिच लोग हैं या एडुकेटेड लोग हैं, जो किसी ऊंचे पद पर बैठे हुए लोग हैं, उन लोगों का अटेंशन ड्रॉ करना चाहते हैं, उन लोगों का ध्यान आकर्षित करना चाहते हैं वो इन बच्चों के दयनीय स्थिति के ऊपर। ये बच्चे जो एक स्लम एरिया में रहते हैं, वहाँ पर एक प्राइमरी स्कूल है, उस स्कूल के क्लासरूम में जो बच्चे बैठे हैं स्लम चिल्ड्रन, उन लोगों के प्रॉब्लम्स के तरफ स्टीफन स्पेंडर ध्यान आकर्षित करवाना चाहते हैं सोसाइटी के अपर क्लास के लोगों का, कि आप अपर क्लास के लोगों का ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है कि वो ऐसे बच्चों का, ऐसे किड्स का लाइफ, जो ऐसे किड्स जिस तरह का लाइफ जी रहे हैं, उस लाइफ में इम्प्रूवमेंट लाने का कोशिश करना चाहिए और ये कोशिश अपर क्लास के लोगों को करनी चाहिए, ऐसा पोएट स्टीफन स्पेंडर इस पोएम में लिखते हैं। So that their life can be improved. बड़े लोगों का ध्यान आकर्षित करना चाहते हैं इन बच्चों के ऊपर ताकि उन बच्चों की जिंदगी इंप्रूव हो सके और अच्छी हो सके। And they must get education to become good citizens rather than criminals. Poet का एक बहुत बड़ा कंसर्न है यहाँ पर कि अगर स्लम के ऐसे बच्चों को अच्छी शिक्षा नहीं दी गई तो वो बच्चे अच्छे सिटीजन्स बनने के बजाय क्रिमिनल्स बन जाएंगे। ये बहुत बड़ा इश्यू है जो स्टीफन स्पेंडर रेज करते हैं इस पोएम के थ्रू, और वो चाहते हैं कि लोगों का अटेंशन इस तरफ ड्रॉ हो, लोगों का अटेंशन इन स्लम चिल्ड्रन की तरफ लोगों का ध्यान आकर्षित हो ताकि इन स्लम चिल्ड्रन के लाइफ को इम्प्रूव किया जा सके। पोएट चाहते हैं कि इनको गुड एजुकेशन दिया जाए, इनको अच्छा अच्छी शिक्षा दी जाए ताकि ये लोग अच्छे सिटीजन्स बने, गुड सिटीजन्स बने। और अगर इनको अच्छी शिक्षा नहीं दी जाएगी तो ये लोग गुड सिटीजन्स के जगह क्रिमिनल्स बन सकते हैं, these slum children. तो उन पर ध्यान देने के लिए कहा गया है इस पोयम में। तो इस पोयम में स्टीफन स्पेंडर इन मुद्दों की बात कर रहे हैं। यहाँ से आपको जो याद रखना है पॉइंट इंट्रोडक्शन से, वो एक पॉइंट तो सोशल इनजस्टिस और क्लास इनइक्वालिटी वाला है, और दूसरा पॉइंट ये याद रखना है कि वो किन लोगों का ध्यान आकर्षित करना चाहते हैं, किन की तरफ और क्यों। वो जो अपर क्लास के पीपल हैं, जो एडुकेटेड पीपल हैं, सिटी पीपल हैं, जो कैपेबल हैं, रिच हैं, उन लोगों का ध्यान आकर्षित करना चाहते हैं स्लम चिल्ड्रन की तरफ, ताकि स्लम चिल्ड्रन का लाइफ इंप्रूव हो सके और स्लम चिल्ड्रन को गुड एजुकेशन दिया जाए ताकि वो लोग गुड सिटीजन्स बने, नहीं तो वो लोग क्रिमिनल्स बन सकते हैं। तो ये मुद्दे हैं जो इस पोयम में उठाए जाएंगे। इंट्रोडक्शन ऑफ the poem, इसके आगे theme of the poem. Theme क्या है इस पोयम का? इंट्रोडक्शन ऑफ the poem, यहां है theme of the poem. An elementary school classroom in a slum deals with the social injustice and class inequalities. ये दो वर्ड्स, दो टर्म्स जो हर बार रिपीट हो रहे हैं, दो टर्म्स जो इंट्रोडक्शन में भी रिपीट हुए, अबाउट the poem में भी रिपीट हुए, थीम में भी रिपीट हो रहे हैं। ये दो टर्म्स हैं, social injustice and social inequalities. ये दो टर्म्स, यही दोनों टर्म्स पर इनका ये थीम है, ये दोनों टर्म्स। और पोएट इस पोएम के जरिए अटैक करना चाहते हैं, पोएट अटैक करना चाहते हैं on the capitalist economies in which the rich are becoming richer and the poor are becoming poorer. इस पोएम के जरिए पोएट जो हैं वो स्लम चिल्ड्रन को इक्वालिटी दिलाने की बात करते हैं। वो चाहते हैं कि स्लम में रहने वाले बच्चों को भी वो सुविधाएं दी जाएं जो सुविधाएं शहर में रहने वाले बच्चों को दी जाती है। जैसे शिक्षा शहर के बच्चों को दी जाती है, वैसी शिक्षा स्लम चिल्ड्रन को भी प्रोवाइड किया जाए ताकि वो लोग गुड सिटीजन्स बने, क्रिमिनल्स न बने। और इस पोएम के ज़रिए स्टीफन स्पेंडर कैपिटलिस्ट इकोनॉमीज पर अटैक कर रहे हैं। मतलब कि एक जो व्यवस्था बना हुआ है हमारे सोसाइटी में, जिस व्यवस्था के तहत जो गरीब हैं वो और गरीब होते जा रहे हैं और जो अमीर हैं वो और अमीर होते जा रहे हैं। The rich are becoming richer and the poor are becoming poorer due to capitalist economy. और ये पोयम में पोएट कैपिटलिस्ट इकोनॉमी पर अटैक कर रहे हैं, उन, उसका विरोध कर रहे हैं कि इस तरह का इकोनॉमी नहीं होना चाहिए जिसमें रिच रिचर होता जाए और पुअर पुअरर होता जाए। They are devoid of any opportunities. They are devoid of any opportunities मतलब स्लम चिल्ड्रेन जो हैं उनको अवसर प्रदान नहीं किया जाता। अपॉर्चुनिटी का मतलब है अवसर, डिवॉइड का मतलब है वंचित रखा जाता है। स्लम चिल्ड्रेन को जो अपॉर्चुनिटीज मिलनी चाहिए वो अपॉर्चुनिटीज उनको नहीं दी जा रही हैं। In this, in this poem, उसके बाद, थीम के बाद उसका राइम स्कीम डिस्कस किया गया है इस पोयम का। पोएट स्टीफन स्पेंडर डिमांड करते हैं इक्वल अपॉर्चुनिटीज का, कि सभी बच्चों को इक्वल अपॉर्चुनिटी दिया जाए फॉर एजुकेशन, शिक्षा के मामले में, और पुअर और अंडर प्रिविलेज्ड लोगों को ज़्यादा ध्यान दिया जाए। अंडर प्रिविलेज्ड वर्ड यूज किया है जिसका मतलब है नीडफुल, पुअर, पॉवर्टी स्ट्रिकन, मतलब गरीब लोग, स्लम चिल्ड्रन, स्लम पीपल, इनके लिए अंडर प्रिविलेज्ड वर्ड यूज किया गया है। पोएट डिमांड करते हैं कि इक्वल अपॉर्चुनिटी दिया जाए स्लम चिल्ड्रन को, और पोएट जो हैं वो अंडर प्रिविलेज्ड लोगों पर ज़्यादा ध्यान देने की बात कर रहे हैं इस पोएम में। उसके बाद पोएम का राइम स्कीम है। जो पोएम लिखे जाते हैं उसमें राइमिंग स्कीम्स होते हैं, ए बी, जिसमें लास्ट के जो वर्ड्स होते हैं वो सिमिलर साउंड्स के होते हैं, उससे राइमिंग स्कीम बनता है पोएम में। तो इस पोएम में क्या राइम स्कीम दिया गया है उसके बारे में यहाँ लिखा गया एक सेंटेंस में, the poem has been written in free verse. इस पोएम को फ्री वर्स में लिखा गया है और इस वजह से ये पोएम में कोई भी राइम स्कीम फॉलो नहीं किया गया है। ये पोएम फ्री वर्स में लिखा गया है और इसमें किसी तरह का राइमिंग स्कीम नहीं है।
हर लाइन के जो लास्ट वर्ड्स हैं वो सब डिफरेंट हैं एक दूसरे से, वो राइम नहीं करते हैं, वो सिमिलैरिटी किसी तरह का नहीं आता है उनमें। तो ये फ्री वर्स में लिखा गया है। ये भी एक क्वेश्चन अराइज करता है कि elementary school classroom in a slum poem किस वर्स में लिखा गया है या कौन सा राइमिंग स्कीम फॉलो किया गया है। राइमिंग स्कीम के बारे में पूछेगा तो बोलेंगे कि कोई राइमिंग स्कीम नहीं है, और क्यों नहीं है? क्योंकि पोएम लिखा गया है फ्री वर्स में, इसीलिए कोई राइमिंग स्कीम इस पोएम में नहीं है। यहाँ तक हम लोगों ने पोएम का इंट्रोडक्शन देखा, पोएट का इंट्रोडक्शन देखा, पोएम का थीम देखा और पोएम का राइमिंग स्कीम देखा। पोएट का इंट्रोडक्शन, पोएम का इंट्रोडक्शन, पोएम का थीम और राइमिंग स्कीम क्या है इस पोएम का, वो हम लोगों ने अभी तक देखा। और अब हम लोग इस पोएम के लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन पे चलेंगे। सबसे पहले पोएम के बारे में ये बता दें कि पोएम चार पैराग्राफ्स में डिवाइडेड है। फोर स्टैंजाज हैं इस पोएम में, फोर स्टैंजाज हैं और हर स्टैंजा में एट लाइंस हैं। Each stanza consists of eight lines. Her stanza में, हर पैराग्राफ में आठ लाइन है और चार पैराग्राफ का ये पोएम है। तो हम लोग इस पोएम को पैराग्राफ वाइज और लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन देखेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.